Six masala fix में आप सभी का स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही शानदार प्याज की पकौड़ी। उसके लिए मैंने यहाँ पर लिया है एक बाउल। बाउल में डालेंगे 2 कप बेसन। इतनी बढ़िया बनकर तैयार होगी कि जैसे आपको लगेगा बिल्कुल मार्केट से ही लेके आए हैं। अब इसमें डालेंगे 1 चम्मच मिर्च पाउडर, आधा चम्मच सौंफ और आधा चम्मच धनिया पाउडर। फिर इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा नमक। नमक को हम बाद में और डाल सकते हैं टेस्ट करके। अब थोड़ा सा इसमें खुशबू के लिए जाएगा अजवाइन। अब इसमें जाएगा 1 चम्मच तेल। थोड़ा सा नमक डाल दिया है। अब डाल देंगे इसमें 1 चम्मच तेल। तेल डालने के बाद में इसमें जो सीक्रेट ट्रिक्स है वो है शक्कर। हम डालेंगे 1 चम्मच शक्कर। शक्कर से जो आपको ऐसा लग रहा होगा कि पकौड़ी मीठी बनकर तैयार होगी, मगर ऐसा नहीं है। इसमें जो कुरकुरी जो ये बनकर तैयार होगी वह शक्कर से ही बनकर तैयार होगी। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालकर हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। इसका बढ़िया से एक पेस्ट बनाकर तैयार करते हैं। सबको अच्छे से मिक्स करके हम इसको 5 से 10 मिनट के बाद में हम इसमें अब डालेंगे प्याज। मैंने प्याज को इस तरह से लंबा लंबा काट लिया है। आप कोई भी इसमें शेप दे सकते हैं, कैसा भी आप इसको काट सकते हैं। अब हम इसमें डाल देंगे थोड़ी सी हरी मिर्ची और खुशबू के लिए धनिया। सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद में 1 चुटकी डालेंगे इसमें गरम मसाला। ये तो हमारा मसाला बनकर पूरा तैयार हो गया पकौड़ी का। अब इसमें जाएगा जो हम गर्म तेल करेंगे ना, उस तेल को हम इसके अंदर, इस गर्म तेल को हम पकौड़ी के घोल में डाल देंगे। और इस तरह से हम पकौड़ी तेल में डालते हुए एक एक पकौड़ी को हम ऐसे निकालेंगे। इतनी बढ़िया ये पकौड़ी बनकर तैयार होगी, इतनी कुरकुरी। हम इसको दोनों तरफ से अच्छे से फ्राई कर लेंगे। जब तक कि इसका डार्क ब्राउन कलर नहीं हो जाता तब तक हम इसको तलेंगे। ये इतनी बढ़िया पकौड़ी बनकर तैयार होगी, ऐसा लगेगा बिल्कुल मार्केट से आप अभी लेके आए हैं और सबको बहुत पसंद आएगी। तो आप भी इसको घर पर ट्राई कीजिए। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट ज़रूर कीजिए ताकि मुझे पता चले कि मेरी रेसिपी कैसे बनकर तैयार हो रही है। तो आप भी इसको घर पर ज़रूर बनाइए।
तो देखिए कितनी बढ़िया पकौड़ी बनी है और ना इसमें मैंने सोडा डाला और ना मैंने इसमें सूजी डाली है। उसके बिना भी ये इतनी फूली फूली बनकर तैयार हुई है, आप देख सकते हैं। तो आप भी इसको घर पर बनाइए और सबको खिलाइए। कैसी बनी है वो मुझे कमेंट करके बताइए।